chambal Prabha news से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आ रहे बेल आइकॉन को दबाएँ, जिससे हमारी आने वाली खबर मिले सबसे पहले आपको।
ये देखिए सर, हम राजस्थान के रहने वाले हैं, जिला धौलपुर, तहसील राजाखेड़ा, थाना देवली, गाँव भूड़ा। हम गाँव से इधर काम करने के लिए आए थे महाराष्ट्र में और हम इधर फंस गए हैं रत्नागिरी ज़िले में। और इधर खाने का व्यवस्था नहीं है, पीने का व्यवस्था नहीं है। अभी इतना हमारा पंद्रह सोलह दिन निकल गया, अभी आटा भी खत्म हो गया है और ट्रेन भी बंद हो गई है, बस भी बंद हो गई है और काम धंधा बंद है हमारा। इधर बाहर जाते तो पुलिस वाले मारते हैं। अभी क्या करें, मैं राजस्थान सरकार से निवेदन करता हूँ, या तो हमको इधर से निकालने का व्यवस्था करे या खाने का व्यवस्था करे। और इधर देखो कुछ भी नहीं है, इधर हम दो बंदे रहते हैं और बाल बच्चे भी है। देखो अपना प्याज खाते हैं, पेट भरते हैं। अभी इधर खाने के लिए भी नहीं है। देखो पानी पी लेते हैं, प्याज खाते हैं, इधर खाने के लिए व्यवस्था नहीं है। और कुछ ना कुछ हमारे लिए व्यवस्था की जाए। और देखिए सर, इधर पानी भी नहीं है। ये देखो, ये देखो, ये देखो हमारे इधर पानी देखो कुछ भी नहीं। किचन में भी आप देख सकते हैं। ये देखो, ये देखो, ये अपना पोहे लेके आए थे, सेठ ने दिया था वही रखा है। सेठ हमारा गांव गया है और हमको पैसा भी नहीं दिया है। और देखो गांव से आके हमको पांच महीना हुआ, पैसा भी नहीं दिया है। ये सिर्फ देखो ये, ये प्याज है, थोड़ा थोड़ा आलू है। अभी इसको भी इसका चटनी बना के प्याज का खाते हैं, आटा है नहीं। अभी क्या करे, हमको इधर से बाहर बाहर निकालने का व्यवस्था करे। जय हिंद, जय भारत।
धौलपुर में जिला कलेक्टर आर.के.जायसवाल ने बताया कि कोरोना वायरस महामारी के समय संकट की इस घड़ी में जब सभी लोग लॉकडाउन में अपने अपने घरों में बंद हैं, किसी का कहीं भी आना जाना नहीं हो पा रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में मूक पशु पक्षी भी भूख प्यास से व्याकुल हो रहे हैं। इसलिए इस संकट के समय इंसान के साथ साथ गाय, कुत्ते, बंदर, गिलहरी, पक्षी सहित सभी मूक पशु पक्षियों की जान की परवाह भी हमें करनी है। मूक पक्षी पशु पक्षियों को दाना एवं चारा पानी जो आमतौर पर पशु पक्षी प्रेमियों के द्वारा नियमित तौर पर उपलब्ध करवाया जा रहा था, उसमें लॉकडाउन के कारण कोई व्यवधान नहीं पड़े और मूक प्राणियों का जीवन संकट में नहीं पड़े। इसके लिए इनकी पीड़ा को महसूस करते हुए जिला प्रशासन द्वारा चारा, पानी, दाना आदि के व्यापक प्रबंध किए गए हैं। इस बाबत जिला स्तर पर एक पशु पक्षी दाना, पानी, चारा प्रकोष्ठ का भी गठन किया गया। Bureau report, chambal Prabha news. Kaulari सरपंच ने लोगों में बांटा राशन और मास्क भी मुहैया कराए। अपनी पंचायत के लोगों के घरों में जाकर राशन तथा मास्क वितरित किए। इस दौरान उन्होंने पंचायत के लोगों को भरोसा दिलाया कि संकट की इस घड़ी में वह पंचायत के लोगों के साथ खड़े हैं। इस अवसर पर पंचायत के सरपंच संजय राजपूत के साथ अन्य लोग भी उनके साथ थे। इस मौके पर सरपंच संजय राजपूत ने कहा कि देश में कोरोना वायरस की महामारी के कारण लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपील पर घरों में ही रह रहे हैं और उनकी पंचायत में ऐसे कई परिवार हैं जिनके पास अब रोजगार भी नहीं रहा है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए उनके द्वारा लोगों में राशन, आटा, दाल, तेल इत्यादि वस्तुओं को वितरित किया गया है। इसके अलावा लोगों को कोरोना वायरस के बारे में जागरूक करने के लिए मास्क भी बांटे गए हैं। उन्होंने कहा कि संकट की इस घड़ी में वह पंचायत के लोगों के साथ पूरी ईमानदारी के साथ खड़े हैं और उनकी हर एक समस्या को दूर किया जाएगा। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि वह सरकार द्वारा जारी किए गए परामर्शों का पूरी तरह पालन करें। Bureau report, Chambal Prabha news. Dholpur के एनएसयूआई जिलाध्यक्ष पंकज तिवारी ने राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम पत्र लिखकर उनसे कोरोना वायरस को मद्देनजर रखते हुए राजस्थान के समस्त विद्यालयों एवं महाविद्यालयों में तीन माह की फीस से राहत देने का अनुग्रह किया। एनएसयूआई जिलाध्यक्ष पंकज तिवारी ने बताया कि उन्होंने राजस्थान के मुख्यमंत्री को फैक्स एवं ईमेल के द्वारा अपना पत्र प्रेषित किया है, जिसमें निवेदन किया गया है कि कोरोना वायरस के संक्रमण से मार्च माह से प्रदेश में लॉकडाउन हो गया है, जिससे प्रदेश में समस्त व्यवसाय एवं रोजगार बंद हो जाने के कारण प्रदेश के आम जनों को आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। प्रदेश में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के अभिभावक विद्यालय एवं महाविद्यालयों में अपने बच्चों की फीस समय पर जमा करवाने में असमर्थ हैं। ऐसी विकट परिस्थिति में आज निजी विद्यालय एवं महाविद्यालय द्वारा छात्रों को फीस जमा करने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। जिला अध्यक्ष तिवारी ने कहा कि उन्होंने मुख्यमंत्री गहलोत से निवेदन किया है कि मानवीय आधार पर इस भीषण आपदा की घड़ी में प्रदेश के समस्त विद्यालयों एवं महाविद्यालयों में अध्ययनरत छात्रों की फीस जमा कराने हेतु तीन माह की राहत प्रदान की जाए, जिससे प्रदेश के लाखों परिवारों को इस आपातकाल जैसी स्थिति में राहत मिल सकेगी। Bureau report, Chambal Prabha news. Dholpur में राज्य सरकार द्वारा कोरोना महामारी से उत्पन्न स्थिति में जरूरतमंद परिवारों को राशि रुपए एक हजार पाँच सौ प्रति परिवार अतिरिक्त सहायता उपलब्ध करने के निर्देश प्रदान किए गए हैं। इस संबंध में जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल ने बताया कि राज्य सरकार द्वारा पूर्व में संदर्भित आदेश में उल्लेखित विभिन्न श्रेणियों के पात्र परिवारों को एक हजार रुपए की वित्तीय सहायता देने का निर्देश किया गया है। इसमें सरकार द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार अब एक हजार पाँच सौ रुपये की अतिरिक्त सहायता को उपलब्ध करवाने हेतु निर्देशित किया गया है। उन्होंने बताया कि जिले में पात्र परिवारों को राज्य स्तर से अब कुल दो हजार पाँच सौ रुपये की आर्थिक सहायता राशि उपलब्ध कराई जा रही है, जो कि राज्य स्तर से पात्र परिवारों के बैंक खातों में डीबीटी के माध्यम से सीधे ही हस्तांतरित की जाएगी। Bureau report, Chambal Prabha news.